स्वागत है आपका Tech Racer में और आज हम बात करने वाले हैं उन चीज़ों का जो मुझे पर्सनली पसंद आई इस Amazfit GTR 2e में। नाउ इसके मैंने comparison video GTS 2 mini के साथ ऑलरेडी बना दिया है, तो इस वीडियो में हम इस प्राइस रेंज के हिसाब से इसके फीचर्स क्या है, क्या चीज़ें मुझे पसंद आई, ये सब बारे में बात करेंगे। इसका कंपैरिजन वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है, आप जाके देख सकते हैं, और इसका मैंने सेवन डेज़ का रिव्यू वीडियो भी डाला है, तो आप वो भी जाके चेक कर सकते हैं अगर आपको इनकेस ये वॉच खरीदनी है अभी तो। तो बिना किसी देरी के चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं इस वॉच के ओवरऑल बिल्ड के बारे में। Now considering the fact that ये वॉच की प्राइस है 9999, जो कि आप बोल सकते हैं टेन थाउजेंड रुपीज़ है। कभी कभी ये डिस्काउंट में लाइक अराउंड एट थाउजेंड के आसपास मिल जाती है, बट हम टेन थाउजेंड कंसिडर करके चलते हैं। उस हिसाब से बिल्ड क्वालिटी बहुत ही अच्छी है इसके जो कॉम्पिटिटर्स है उस हिसाब से बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। इसके जो लाइक मटेरियल्स यूज़ किए है, whether it could be the rubber, उसके बाद ये बैक पैनल जो इसमें जो प्लास्टिक यूज़ किया है, उसके बाद ये जो मेन बॉडी है जिसमें जो मेटल यूज़ किया है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। तो आपका कहीं पे भी चीप फील नहीं होता कि लाइक कॉस्ट कटिंग किया या फिर बिल्ड क्वालिटी पे कॉम्प्रोमाइज़ किया, ऐसा बिल्कुल नहीं है। जो ग्लास की क्वालिटी वो भी काफ़ी अच्छी है, इसका बैक पैनल भी काफ़ी अच्छा है। ओवरऑल इंक्लूडिंग द स्क्रीन, इसके सेंसर्स सब जो भी यूज़ किया है वो काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। तो इस चीज़ में like I am really impressed. ये सिर्फ इसी वॉच के बारे में नहीं है, ये मैंने GTS 2 mini भी यूज़ किया, तो उस हिसाब से और उस प्राइस रेंज के हिसाब से वो वॉच भी काफ़ी अच्छी थी। उसमें भी जो यूज़ किया है उन्होंने मटेरियल काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है और फिनिशिंग काफ़ी अच्छी है, आपको कहीं पे भी अनइवननेस नहीं मिलेगा, हर चीज़ प्रॉपरली फिट है। उसके बाद as a watch water resistant भी है, तो उस हिसाब से इसकी सील will भी प्रॉपर लगी हुई है, आपको कहीं पे भी कुछ गैप्स वगैरह नहीं मिलेंगे। तो in terms of build quality I am really impressed. Build quality काफ़ी अच्छी है, टेन थाउजेंड के हिसाब से तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी है बिल्ड क्वालिटी। इवन आप देख सकते हैं बटन्स जो इनकी भी टैक्टाइलनेस काफ़ी अच्छे है, लाइक जो भी फीडबैक है वो भी काफ़ी अच्छा है, कुछ वॉबलीनेस नहीं है, कोई भी पार्ट का क्रिकिंग साउंड नहीं है, तो काफ़ी अच्छे से वॉच बिल्ट है और काफ़ी रोबस्ट फील होती है जब आप इसको लाइक पहनते हैं हाथ पे। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है जो मुझे लगी इस वॉच के बारे में। अभी बात करते हैं सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस और ओवरऑल यूज़र एक्सपीरियंस के बारे में। इस चीज़ में भी मैं काफ़ी इंप्रेस्ड हूँ, क्योंकि मैं previously GTS 2 mini भी यूज़ करता था, तो उसमें भी इनका एक कस्टम ओएस है, उन्होंने ओएस का नाम नहीं लिया, जबकि gtr 3 pro में इन्होंने Zepp OS करके नया ओएस लॉन्च किया है, वो उन्होंने उसमें दिया है। बट इस केस में वो Zepp OS नहीं है, बट इन्होंने जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम दिया है काफ़ी ऑप्टिमाइज्ड है, काफ़ी एफिशिएंट है, काफ़ी अच्छे से परफॉर्म करता है, उसमें बहुत सारे फीचर्स भी दिए हुए हैं, तो काफ़ी अच्छी चीज़ है। और बेसिकली मुझे ये ऐसी सिंपल चीज़ें ज़्यादा पसंद आती है, तो काफ़ी अच्छे से ऑप्टिमाइज़ किया और काफ़ी simple and easy to use है। आप जैसे इसको यूज़ करना शुरू करोगे within thirty minutes you will get use to the watch, और आपको सारे जेस्चर्स, कहाँ से क्या ओपन होता है, किस बटन से क्या ट्रिगर होता है, आपको सब पता चल जाता है। तो वो काफ़ी सिंप्लिसिटी और काफ़ी चीज़ है जो इन्होंने लाइक ध्यान दिया है, फोकस किया रदर देन लाइक फैंसी चीज़ों पे फोकस करने के अलावा। अब देख सकते हैं काफ़ी सारे फीचर्स इसमें अवेलेबल है, लाइक ब्राइटनेस है, उसके बाद थिएटर मोड है, पावर सेविंग मोड है, लाइक आपका वॉच को आप एज अ टॉर्च यूज़ कर सकते हैं। तो काफ़ी सारे फीचर्स है जो इस वॉच में मिलते हैं, जो कि लाइक कंपटीशन वॉच में अभी तक अवेलेबल नहीं है। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है जो मुझे इंप्रेस कर गई।
उसके बाद थर्ड बात करते हैं इस वॉच का integration. Now integration in the sense ये वॉच जो आपके फ़ोन के साथ पेयर होती है, आपके फ़ोन के ज़ेप ऐप के साथ पेयर होती है, काफ़ी सीमलेस है। लाइक आप the moment you turn on the Bluetooth and location on your device, it immediately connects to your watch and watch एकदम से सिंक हो जाएगी within like time frame of ten seconds. आपका सारा डेटा वॉच से फ़ोन में सिंक हो जाएगा और आपको वहाँ पे सारी चीज़ें दिख जाएगी। टॉकिंग अबाउट इंटीग्रेशन, इसमें बात आती है एलेक्सा की भी, तो इसमें एलेक्सा भी बिल्ट इन है, तो आप उसे भी यूज़ कर सकते हैं। कीपिंग असाइड एलेक्सा, आपको इसमें और एक चीज़ मिलती है जो कि है ऑफलाइन कमांड्स। ना इसको मैंने बहुत बार जिक्र किया है वीडियो में, पर आपको बताया नहीं कभी, बट आप इसको यूज़र प्रेफरेंसेस में आप देख सकते हो ऑफलाइन वॉइस कंट्रोल करके दिया। तो अगर आपको लाइक एलेक्सा यूज़ नहीं करना तो आप ये यूज़ कर सकते हैं। आप देख सकते हैं वेकअप मोड में आपको एक बार ट्राई करके दिखाता हूँ। तो रिस्पॉन्स ड्यूरिंग, सो इसका मतलब ये ऑलवेज ऑन, लाइक इसका माइक्रोफोन ऑन ही रहेगा, आप जब भी कोई कमांड आएगा ये क्विकली लाइक डिटेक्ट कर लेगा। इसमें और दो तीन ऑप्शंस भी है फाइव सेकेंड्स वाले, तो आप वो चेक कर सकते हैं। तो इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे कमांड्स दिए हुए हैं डिफरेंट डिफरेंट सेटिंग्स के लिए या फिर डिफरेंट डिफरेंट एक्शंस के लिए। तो आप देख सकते हैं कुछ सिस्टम का कंट्रोल के लिए है, वॉच फेस वगैरह इसके लिए, उसके बाद स्पेसिफिक ऐप कंट्रोल के लिए भी है, उसके बाद वर्कआउट के लिए भी, लोकल म्यूजिक के लिए भी। तो ये सारे कमांड्स हैं। तो इसके लिए मैं एक दो कमांड्स आपको दिखा लाइक करके दिखा देता हूँ। ओपन वेदर, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इसने डिटेक्ट कर लिया। Open music, open S P O two, open S P O two, volume up. तो आप देख सकते हैं ये बेसिकली काफ़ी अच्छे से और काफ़ी इजीली डिटेक्ट कर लिया था। तो एक्यूरेसी काफ़ी अच्छी है, like ten out of nine time से काम कर जाता है। अभी जैसे इसमें एक बार काम नहीं किया था, but most of the time ये काम करता है और काफ़ी यूजफुल चीज़ है। अगर लाइक आपके लाइक हाथ गंदे तो क्विकली आप इसे वॉइस कमांड से इसे लाइक यूज़ कर सकते हैं। तो काफ़ी अच्छी चीज़ है और काफ़ी काफ़ी प्रैक्टिकल भी है उस हिसाब से। तो ये चीज़ भी मुझे काफ़ी पसंद आई। अब क्विकली बात करते हैं सेंसर्स के बारे में, क्योंकि इसमें जो सेंसर्स यूज़ किए, जो भी एल्गोरिदम्स इन्होंने यूज़ किया है इसको ट्रैक करने के लिए, काफ़ी अच्छे क्वालिटी के और काफ़ी प्रिसाइज है, क्योंकि लाइक इनकी एक्यूरेसी बहुत ज़्यादा अच्छी है, क्योंकि मैंने ऑक्सीमीटर के साथ वगैरह कंपेयर किया है तो इनके रिजल्ट्स काफ़ी हद तक लाइक सिमिलर है up to like oximeter. Obviously you can not rely on these results, but काफ़ी हद तक एक्यूरेट है और लाइक um, जैसे एक्सपेक्टेड रिजल्ट है वैसे ही मिलते हैं। तो सेंसर की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है, whether it could be S P O two, उसके बाद हार्ट रेट हो गया, उसके बाद जी पी एस हो गया, and even the temperature sensor काफ़ी अच्छे क्वालिटी के और काफ़ी एक्यूरेट भी है। तो वो चीज़ में भी ये काफ़ी अच्छी परफॉर्म करते हैं। तो ये भी एक पॉइंट आप नोटिस कर सकते हैं जो मुझे इसका पसंद आया। Last but not the least, सबसे इंपॉर्टेंट है वो है बैटरी लाइफ। नाउ कुछ दिन पहले मैंने एक सेवन uh, डेज वाला रिव्यू इसका वीडियो बनाया था। उस केस में मैंने बताया था कि लाइक इसकी बैटरी लाइफ 56 से थी जब मैंने इसको स्टार्ट किया यूज़ करना। तो अभी मैंने उस दिन उसको चार्ज किया अप टू 100%। आप देख सकते हैं अभी बैटरी है 82%। तो मैंने तीन दिन से वॉच यूज़ कर रहा हूँ तो अभी बैटरी लाइफ है 82% रिमेनिंग, मतलब 18% यूज़ हो चुकी है। और बैट लाइक वॉच की जो भी डिफ़ॉल्ट फंक्शंस थे सारे वैसे के वैसे टर्न ऑन है, क्योंकि मुझे डिफ़ॉल्ट बैटरी लाइफ इसकी चेक करनी है, इसलिए मैंने कोई फंक्शंस टर्न ऑफ ऑन किए नहीं, वैसे के वैसा यूज़ किया। सिर्फ ऑलवेज ऑन डिस्प्ले मैंने ऑफ करके रखा क्योंकि मैं यूज़ नहीं करता हूँ। बट बाकी सारी चीज़ें like like heart rate monitoring या फिर जो भी स्लीप ट्रैकिंग है, उसके बाद टेम्परेचर मॉनिटरिंग है, सारी चीज़ें टर्न ऑन है। और ये वॉच मैं दिन भर बेयर करके रहता हूँ और ये वॉच मेरे फ़ोन के साथ दिन भर सिंक में रहती है, तो वो भी नोटिफिकेशन सब आना जाना शुरू ही रहता है। तो इस हिसाब से बैटरी लाइफ काफ़ी अच्छी है। तो अभी आप देख सकते हैं बैटरी लाइफ है 82% रिमेनिंग। तो इस हिसाब से जो like drain like battery use हुई है, तो इस हिसाब से बैटरी छः दिन के आसपास चल जानी चाहिए विदाउट एनी इशू, उससे भी ऊपर चल जानी चाहिए जो भी अभी लाइक स्टैट्स है उस हिसाब से। बट ऑब्वियसली बैटरी नहीं है तो अभी एकदम से कमेंट करना बराबर नहीं होगा। तो ऑब्वियसली जैसे मैं इसे लाइक यूज़ करूँगा I will like give a proper dedicated battery review of this watch. So उस चीज़ के मामले में अभी बैटरी बहुत ही ज़्यादा अच्छी है और बहुत ज़्यादा अच्छी परफॉर्म कर रही है, even better than my GTS 2 mini. So वो भी काफ़ी अच्छी चीज़ है क्योंकि ओवरऑल ऑप्टिमाइजेशन काफ़ी अच्छा है और एफिशिएंट भी काफ़ी है ऑपरेटिंग सिस्टम, इसलिए बैटरी लाइफ भी अच्छी चल रही है फिलहाल। तो वो भी एक काफ़ी अच्छी चीज़ है। तो ये पांच चीज़ें थी जो मुझे लाइक इंप्रेस कर गई इस वॉच के बारे में, जो फिर मुझे ज़्यादा पसंद है इस वॉच के बारे में। और एक बोनस चीज़ मैं बताना चाहूँगा कि इसके वॉच फेसेस ना, ये काफ़ी लाइक पर्सनल ओपिनियन हो गया वॉच फेसेस के बारे में, बट वॉच फेसेस भी इसके काफ़ी अट्रैक्टिव और काफ़ी लाइक अच्छे हैं जो मुझे पसंद है। लाइक काफ़ी सिंपल भी है, जो वॉच फेस पे जो भी है डिफ़ॉल्ट वो सारे सिंपल है, बट आपको फंकी चाहिए तो आपको ज़ेप ऐप में मिल जाएंगे, तो आप वहाँ जाके भी इसको चेंज कर सकते हो, तो वो भी काफ़ी अच्छी चीज़ है। लाइक काफ़ी अच्छे वॉच फेस आप देख सकते हैं रोमन वाला। इफ आपको ये लेदर स्ट्रैप के साथ पेयर करोगे तो कितनी अच्छी लगेगी वॉच, तो वही ये सब चीज़ है। तो काफ़ी अच्छी चीज़ है, वॉच फेसेस में मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है इस वॉच के, तो वो भी आप एक चीज़ कंसिडर कर सकते हैं। तो गाइस यही कुछ चीज़ थी जो मुझे इस वॉच के बारे में पसंद आई और मुझे लगा कि आपके साथ शेयर करना अच्छा रहेगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो ज़रूर से लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। And this is pretty much it for this video guys. So thanks, thanks for watching.